चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं ताकि आपको नए वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। जय संतोषी मां। दोस्तों, आपका स्वागत है। आइए जानते हैं आज आपकी राशियां क्या कहती हैं और आपका दिन कैसा रहेगा। शुरुआत करते हैं आज के पंचांग से। 20 अगस्त 2024 मंगलवार, श्रावण मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी तिथि सुबह नौ बजकर उनतालीस मिनट तक रहेगी। इसके बाद द्वादशी तिथि प्रारंभ हो जाएगी। मूल नक्षत्र दोपहर बारह बजकर तैंतालीस मिनट तक रहेगा। इसके बाद पूर्वाषाढ़ा नक्षत्र शुरू हो जाएगा। आज का राहुकाल यानी दिन का सबसे अशुभ समय सुबह दस बजकर पचपन मिनट से दोपहर बारह बजकर इकतीस मिनट तक रहेगा। आज का अभिजीत मुहूर्त यानी दिन का सबसे शुभ समय दोपहर बारह बजकर पांच मिनट से बारह बजकर छप्पन मिनट तक रहेगा। आज चंद्रमा धनु राशि में रहेगा और सूर्य कर्क राशि में रहेंगे। सूर्य का उदय सुबह छह बजकर सात मिनट पर होगा और सूर्यास्त शाम छह बजकर चौवन मिनट पर होगा। 16 अगस्त 2024 शुक्रवार, आपको अप्रत्याशित धन प्राप्त हो सकता है, इसलिए सोच समझकर निवेश करें और जोखिम भरे सट्टेबाजी से बचें। आध्यात्मिक या रचनात्मक गतिविधियों के माध्यम से चिंता और उदासी को दूर किया जा सकता है। बुराइयां आपकी चिंता का कारण बन सकती हैं, इसलिए संबंधों में, विशेषकर घनिष्ठ रिश्तों में चतुराई से काम लें। नई आदतों से आज आप बेहद उत्साहित रहेंगे। नए विचार और योजनाएं आपके दिमाग में सहायक होंगी। पिछले कुछ दिनों से जीवन में आई रुकावटों को दूर करने के लिए एक यात्रा का भी योग बन रहा है। जब लोग आपकी नकल करने लगें तो समझ जाएं कि आप जीवन में सफल हो रहे हैं। आपने अपने लिए बहुत ऊंचे मानक तय किए हुए हैं और इन्हें हासिल करने के लिए बहुत प्रयास कर रहे हैं। फिर भी लक्ष्य तक पहुंचना मुश्किल हो सकता है और इससे आपको थोड़ी निराशा हो सकती है। लक्ष्य तय करने से पहले अपनी क्षमताओं का ध्यान रखें। समय कोई बड़ा फैसला लेने के लिए उपयुक्त नहीं है। खुश हो जाएं, क्योंकि अच्छा समय आने वाला है और आप स्वयं में अतिरिक्त ऊर्जा का अनुभव करेंगे। आप ऐसे स्रोत से धन अर्जित कर सकते हैं जिसके बारे में आपने पहले सोचा भी नहीं होगा। आपके माता-पिता की सेहत पर ज्यादा ध्यान देने की जरूरत है। आपके प्रिय जीवन साथी का प्यार आपका दिन बना देगा। ऑफिस में आपको पता चल सकता है कि जिसे आप अपना दुश्मन समझते थे वह दरअसल आपका शुभचिंतक है। आपकी समस्याओं का तेजी से सामना करने की क्षमता आपको विशेष पहचान दिलाएगी। संभव है कि आपके माता-पिता आपके जीवन साथी को कुछ अद्भुत आशीर्वाद दें, जिससे आपके वैवाहिक जीवन में और भी निखार आए। आज आपको कोई सुखद समाचार मिल सकता है। आप अपनी जिम्मेदारियों को बखूबी निभाने में सक्षम रहेंगे। युवाओं को करियर से संबंधित कोई नया अवसर मिल सकता है, जिससे उनकी उपलब्धियों का जोश बना रहेगा।
दूसरों की समस्याओं पर विचार करते समय अपनी तकलीफों को बढ़ने न दें। जिन लोगों की मदद कर सकते हैं उनकी सहायता करें, लेकिन अपना नुकसान न हो। व्यक्तिगत परेशानियों पर अधिक विचार करने से वे बनी रहेंगी। यदि आप वर्तमान पर ध्यान देंगे तो समस्या का हल तुरंत मिलेगा। नकारात्मक विचारों से दूर रहें। काम से संबंधित प्रशिक्षण लें और अपनी स्किल्स को बेहतर बनाने के लिए प्रयास करें। नया अवसर मिल सकता है। रिश्तों को सुधारने के लिए अपने गुस्से और अहंकार को छोड़ें। शरीर में पानी की कमी से तकलीफ हो सकती है। विदेश से व्यापार कर रहे लोगों को बड़ा ऑर्डर मिलने की संभावना है। बिजनेस कर रहे लोगों को अपने काम पर पूरा ध्यान देना होगा। आप किसी प्रॉपर्टी की खरीदारी की योजना बना सकते हैं और यह योजना पूरी होने की संभावना है। शेयर बाजार में निवेश कर रहे लोगों को सावधान रहना होगा। आप परिवार के सदस्यों के साथ किसी धार्मिक आयोजन में शामिल हो सकते हैं। समय के अनुसार अपने व्यवहार में सुधार करें। छोटी छोटी बातों पर चिड़चिड़ापन होने से आपसी संबंधों में कटुता आ सकती है। विद्यार्थियों को किसी विषय में कठिनाई आने से तनाव हो सकता है। निराशा से बचें और दोबारा प्रयास करें। अब बात करते हैं लव लाइफ की। घर में खुशनुमा और सामंजस्यपूर्ण वातावरण रहेगा। प्रेम संबंधों में एक दूसरे के प्रति विश्वास बना रहेगा। यदि कोई रिश्ता इस समय काम नहीं कर रहा है तो उसे छोड़ना ही बेहतर विकल्प हो सकता है। आपका व्यक्तित्व और मानसिक शक्तियां आपके प्लस पॉइंट हैं। अचानक कोई दुख या झटका आपको विचलित कर सकता है। आत्मविश्लेषण और अपने विचारों को व्यवस्थित करने के लिए आज का समय उपयुक्त है। अधिक उत्साह में आकर कोई भी काम या निर्णय लेने से बचें। अपने प्यार का प्रमाण देने के लिए तैयार रहें। इसके लिए अपने प्रिय को कुछ उपहार दें या उसके लिए कुछ खास करें। आज के दिन अपने रिश्तों की खटास और कड़वाहट को कम करने का है, लेकिन पहला कदम आपको ही उठाना पड़ेगा। महत्वाकांक्षा और गर्व को पीछे रखें और चीजों को अपने हाथों में लें, अन्यथा आपका रिश्ता एक उथल-पुथल सवारी की तरह आगे बढ़ेगा। आज आपका साथी अपने मन को सभी सुझावों के लिए खुला रखेगा। करियर की बात करें तो लालच आज आपके रास्ते में आ सकता है, लेकिन सही मार्ग पर चलना आवश्यक है। गलत और छोटे रास्ते अंत में आपके करियर के लिए हानिकारक हो सकते हैं। सही रास्ता चुनना आसान नहीं होगा और यह तभी संभव है जब लालच आप पर हावी न हो। यदि आप स्वयं यह नहीं कर सकते तो एक सच्चे शुभचिंतक की सहायता लें।
आज किसी करीबी या सहकर्मी से संबंधित समस्या, दुर्घटना या अप्रिय खबर से आपका मन कामकाज में नहीं लगेगा। इसी क्रम में काम का दबाव भी बढ़ सकता है। अचानक प्राप्त हुई आय को आप अपनी सुख सुविधाओं के लिए प्रयोग में ला सकते हैं। सफलता आपका इंतजार कर रही है, बस आगे बढ़कर इसे हासिल करें। जीवन के इस पड़ाव से आप नए क्षितिज को देख सकते हैं। हो सकता है कि आज आपके नए विचार या योजनाएं सफल ना हों, लेकिन साहसिक या जोखिम भरे कार्य आज आपके कार्ड्स में हैं। यह समय आत्मनिरीक्षण का है और आपका खुद पर पूरा नियंत्रण है। अच्छा सोचने से अच्छा काम करना बेहतर है। कार्यस्थल पर महत्वपूर्ण फैसले लेने पड़ सकते हैं। अगर किसी नए कार्य की शुरुआत कर रहे हैं तो अनुभवी लोगों से मार्गदर्शन अवश्य लें। ऑफिस में छोटी मोटी परेशानी आएगी, लेकिन समय अनुसार समाधान भी मिल जाएगा। सुबह स्थितियां अनुकूल नहीं रहेंगी, दोपहर बाद सभी प्रकार के कार्यों में सफलता मिलेगी। आपके विरोधी शांत होंगे, गुस्से की अधिकता रह सकती है। परिवार में वर्चस्व बनेगा और समर्थन प्राप्त होगा। मशीनरी का कार्य करने वालों को सफलता मिल सकती है। सेहत की बात करें तो आज का दिन कोई नया स्वास्थ्य संबंधित कार्यक्रम शुरू करने के लिए बहुत अच्छा है। अपने खाने का विशेष ध्यान रखें और आज से नियमित रूप से एक्सरसाइज शुरू करें, जिसे आप हाल फिलहाल उपेक्षा करते आ रहे हैं। आपको यह समझना बहुत जरूरी है कि अच्छी मानसिक सेहत के लिए स्वस्थ शरीर का होना आवश्यक है। नई योग क्लास में हिस्सा लें या दूसरी रिलैक्स करने वाली तकनीक अपनाएं। अब इनकी आपके जीवन में खासी आवश्यकता है। आज का उपाय, गरीबों को दान पुण्य करें, यह बहुत शुभ रहेगा। जीवन में हमेशा सकारात्मक सोच के साथ आगे बढ़ें। आपका दिन शुभ हो।